Hello friends, excellenteducation channel पे आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम पढ़ाई करने वाले हैं class8 यानी कि स्टैंडर्ड 8। सब्जेक्ट है science. Science में अध्याय 6 यानी कि chapter6 और एनसीईआरटी के मुताबिक इस चैप्टर का नंबर है 14। ये जो 14 नंबर जो है वो इस साल की पढ़ाई में से निकाल दिया गया है, लेकिन एनसीईआरटी, बालाचड़ी, GYANSADHANA एवं एनएमएमएस की जो एग्ज़ाम ली जाती है उसमें से ये नहीं निकाला गया, तो हमें इसे कंटिन्यू पढ़ाई करना पड़ेगा। तो चलिए आज की पढ़ाई स्टार्ट करते हैं। chapter6, उसका नाम है solar system stars and constellations, यानी कि सौरमंडल, तारे एवं तारामंडल। सौरमंडल, तारे एवं तारामंडल। आगे बढ़ते हैं। इस अध्याय में हम सौरमंडल, ग्रहों की स्थिति और ब्रह्मांड असंख्य आकाशगंगाओं से बना है और प्रत्येक आकाशगंगा अरबों तारों का समूह है। इन सितारों के अपने और सौरमंडल जैसे परिवार हो सकते हैं। इसके आगे हम पढ़ाई करेंगे। पहले है यूनिवर्स। यूनिवर्स यानी कि ब्रह्मांड, यानी पृथ्वी, पूरा ब्रह्मांड। पृथ्वी के ऊपर आता है ब्रह्मांड। ब्रह्मांड को समग्र ऊर्जा, ग्रह, तारे एवं आकाशगंगा इत्यादि के समूह के रूप में परिभाषित किया जाता है। ब्रह्मांड के अध्ययन को ब्रह्मांड विज्ञान यानी कि कॉस्मोलॉजी भी कहते हैं। सौरमंडल, solar system. सूर्य 8 ग्रहों तथा उनके उपग्रह या चंद्रमा तथा अन्य आकाशीय पिंड जैसे कि क्षुद्रग्रह, उल्कापिंड और धूमकेतु का समावेश इसमें सौरमंडल में होता है। उसमें फर्स्ट है सन यानी कि सूर्य। सूर्य सौरमंडल के केंद्र में स्थित एक तारा है जिसके चारों तरफ पृथ्वी और सौरमंडल के अन्य अवयव घूमते रहते हैं, यानी कि बीच में सौर्य, सौर्य सन और उसके आजू-बाजू जो है सौरमंडल के तारे घूमते रहते हैं। सूर्य हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा पिंड है। ये पृथ्वी के सबसे नज़दीक है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में 8 मिनट 16.6 सेकंड लगते हैं।
चंद्रमा। चंद्रमा पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है। यह पृथ्वी के चारों ओर 27 दिन 7 घंटे 43 मिनट तथा 11.47 सेकंड में अपना एक चक्कर लगाता है तथा इतने ही समय में पृथ्वी की एक परिक्रमा पूर्ण भी करता है। उसके बाद आएगी गैलेक्सी यानी कि आकाश गंगा। यह असंख्य तारों का समूह है जो गुरुत्वाकर्षण द्वारा धूल एवं गैसीय प्रकाश से जुड़े होते हैं। ये आकाशगंगाएं ब्रह्मांड में 100 बिलियन से ज़्यादा होती हैं तथा प्रत्येक आकाशगंगा 100 बिलियन तारों का समूह है। हमारी आकाशगंगा दूध मेखला है जिसकी बिग बैंग के उपरांत उत्पत्ति हुई है। आकाशगंगा की निकटतम मंदाकिनी यानी कि आकाशगंगा देवयानी है, उसे हम एंड्रामो एंड्रोमेडा बोलते हैं। तारों का निर्माण आकाशगंगा में गैस के बादल से होता है। तारों से निरंतर ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। धूमकेतु गैस एवं धूल के संग्रह है जो आकाश में लंबी चमकदार पूंछ सहित प्रकाश के चमकीले गोले के रूप में दिखाई जाता है। यानी कि जो धूमकेतु है वो पूंछ के जैसा चमकीला गोले जैसा रूप में दिखाई पड़ता है। तारे यानी कि स्टार्स। तारे अपना प्रकाश उत्सर्जित करने वाले खगोलीय पिंड है। हमारा सूर्य भी एक तारा है। तारे पूर्व से पश्चिम की ओर गति करके करते प्रतीत होते हैं। यानी कि जब भी हम देखेंगे तो जो तारे जो होते हैं वो पूर्व से पश्चिम की ओर गति करेंगे। तारों की दूरियों को प्रकाश वर्ष में मापा जाता है। यानी कि प्रश्न पूछा जाए कि तारों की इकाई क्या है तो आएगा प्रकाश वर्ष। धूमकेतु कॉमेट्स। धूमकेतु सौरमंडल निकाय है जो पत्थर, धूल, बर्फ और गैस के बने हुए छोटे-छोटे खंड होते हैं। यह ग्रहों के समान सूर्य की परिक्रमा करते हैं।
तारामंडल कॉन्स्टेलेशंस। यह खगोलीय शास्त्रियों शास्त्रियों द्वारा आकाश में तारों की निश्चित स्थिति के अध्ययन के लिए इसे इकाइयों में विभक्त किया गया है। इन इकाइयों को तारामंडल कहते हैं। ज्ञात तारामंडलों की संख्या 88 होती है। ग्रहों का वर्गीकरण यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ प्लैनेट्स। आंतरिक ग्रह या पार्थिव ग्रह, ये पार्थिव या चट्टानी ग्रह कहलाते हैं। इसमें शामिल ग्रह मंगल, बुध, पृथ्वी एवं शुक्र है। यानी कि आपको पूछा जाए कि पार्थिव ग्रह कौन से हैं, तो बुध, मंगल, पृथ्वी एवं शुक्र। इसे आंतरिक ग्रह भी कहते हैं। क्यों इसे आंतरिक ग्रह कहते हैं? तो ये जो है वो अंदर की ओर होता है। बाह्य ग्रह या बृहस्पतीय ग्रह, यह बृहस्पतीय या गैसीय ग्रह कहलाते हैं। इसमें शामिल ग्रह बृहस्पति, शनि, अरुण एवं वरुण है। Solar system, star and constellations. Note, बौना ग्रह यानी कि ड्वार्फ प्लैनेट्स। अंतर्राष्ट्रीय खगोल ज्ञानी संघ के अनुसार ये सूर्य की सीधी कक्षा में एक आकाशीय पिंड होते हैं जो प्रबल गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा जुड़े होते हैं। उदाहरण स्वरूप for example Pluto, Ceres, Eris, Makemake एवं हुमिया। ये जो है ये सब जो है वो ड्वार्फ प्लैनेट कहते हैं, यानी कि बौना ग्रह उसे बोलते हैं। तो ये जो नाम है वो अच्छी तरह से आप ज्ञात कर लीजिएगा। प्रकाश वर्ष, एक प्रकाश वर्ष प्रकाश द्वारा एक वर्ष में three into ten raise to eight metre प्रति सेकंड की चाल से तय की गई दूरी है। खगोलीय इकाई पृथ्वी तथा सूर्य के बीच की माध्य दूरी होती है, इसे खगोलीय इकाई कहले कहते हैं या कहलाती है। ब्रह्मांड के संदर्भ में महत्वपूर्ण तथ्य यानी कि इम्पोर्टेंट फैक्ट्स अबाउट यूनिवर्स। सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति, सबसे बड़ा उपग्रह गैनीमेड यानी बृहस्पति। नीला ग्रह पृथ्वी, हरा ग्रह अरुण, सबसे अधिक और चम, चमकीला ग्रह शुक्र। शुक्र को हम मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार भी कहते हैं। सौर मंडल के बाहर सबसे अधिक चमकीला ग्रह तो सेरेस। अब यहाँ जो सेरेस जो है वो बौना ग्रह है, हमने आगे ही पढ़ाई की अभी अभी। तो यहाँ जो ग्रह है, महत्वपूर्ण तथ्य है, ये सब आप अच्छी तरह से ज्ञात कर लीजिएगा। सौर मंडल के सबसे नजीक का तारा तो प्रॉक्सिमा सेंचुरी। सबसे अधिक ठंडा ग्रह वरुण। सांझा का तारा यानी सांझ का तारा शुक्र, इसे हम सुबह का तारा भी बोल सकते हैं, लेकिन अकेले सुबह का तारा हो तो सूर्य होगा, और सांझ सुबह यानी मॉर्निंग और इवनिंग स्टार साथ में शब्द दिया हो, वाक्य जुड़ा हुआ तो ही शुक्र आंसर आएगा। सूर्य से सबसे दूर का ग्रह वरुण। सबसे अधिक उपग्रह वाला ग्रह शनि। शनि जो है उसके वलय बहुत सारे होते हैं और सबसे सुंदर भी दिखाई पड़ते हैं। सबसे अधिक गर्म ग्रह, सबसे अधिक गर्म ग्रह तो आएगा शुक्र। सबसे अधिक गर्म जो है वो है शुक्र। सौरमंडल में सबसे अधिक तेज धूर्णन वाला ग्रह बृहस्पति। भोर का तारा शुक्र, यानी सुबह सुबह जब सूरज उगलने उगने वाला हो, सूर्योदय होने वाला हो, उसके पहले का। पृथ्वी के सबसे नजदीक ग्रह शुक्र। सूर्य से सबसे नजदीक ग्रह बुध। लाल ग्रह मंगल। सौरमंडल में सबसे मंद परिक्रमा वरुण की। सौरमंडल में सबसे मंद धूर्णन वाला ग्रह शुक्र। सबसे छोटा ग्रह बुध। सबसे छोटा उपग्रह डिमोस। पृथ्वी का जुड़वा ग्रह शुक्र, पृथ्वी से जुड़ा होता ही होता है।
सुबह शाम दोनों टाइम जुड़ा रहता है, इसलिए शुक्र है। पृथ्वी के समान वायुमंडल वाला एकमात्र उपग्रह, ये खास ज्ञात कीजिएगा कि पृथ्वी की तरह समान वायुमंडल है, तो ऐसा उपग्रह कौन सा है, तो आएगा टाइटन। अब देखेंगे कुछ अभ्यास प्रश्न। हमने जो थियरी है वो कंप्लीट कर ली है, अब थियरी के अनुसंधान जो है वो हमारे अभ्यास प्रश्न है। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा और ये जो चैनल है अपने दोस्तों को भी इसकी लिंक शेयर के शेयर कीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एक, आकाशगंगा का नाम दिया गया है। ए, दूध मेखला मंदाकिनी को, बी, ग्रह अरुण को, सी, पृथ्वी को, या डी, सूर्य को। आकाशगंगा नाम किसे देखला दिया गया है? तो आंसर आएगा ए, दूध मेखला मंदाकिनी को। दो नंबर, चंद्रमा पृथ्वी की एक परिक्रमा पूरी करता है। ए, सत्ताईस दिन सात घंटे तैंतालीस मिनट में, बी, उनतीस दिन तीन घंटे बीस मिनट में, सी, बीस दिन दो घंटे पाँच मिनट में, और डी, दस दिन चार घंटे पाँच मिनट में। तो हमें मालूम है चंद्रमा जो है पृथ्वी की एक परिक्रमा पूरी करने के लिए सत्ताईस दिन सात घंटे तैंतालीस मिनट लेता है। तो सही आंसर आएगा ए। तीन नंबर, कौन सा ग्रहों का युग्म बाह्य ग्रह कहलाता है? ए, बुध शुक्र तथा मंगल, बुध शुक्र पृथ्वी तथा मंगल, बी, बुध शुक्र बृहस्पति तथा वरुण, सी, वरुण शुक्र बुध तथा मंगल, और डी, बृहस्पति शनि अरुण तथा वरुण। तो जो बाह्य ग्रह का युग्म है उसमें आंसर आएगा डी, बृहस्पति शनि अरुण तथा वरुण। ये जो है बाह्य ग्रह है। इसके अलावा आपको आंतरिक ग्रह बोले गए हो तो आंसर आता ए, लेकिन बाह्य ग्रह है तो सही आंसर है डी। डी इसका आंसर है।
चार नंबर, मंगल तथा बृहस्पति के मध्य परिक्रमा करने वाला ग्रहीय भाग का छोटा समूह क्या कहलाता है? ए उल्का, उल्काएं, बी धूमकेतु, सी आकाशीय पिंड या डी क्षुद्रग्रह। क्या कहलाएगा जो मध्य में परिक्रमा करते हैं, मध्यमा मध्य परिक्रमा करते हैं उसे क्या कहेंगे? तो आंसर आएगा डी क्षुद्रग्रह। क्या बोलेंगे? क्षुद्रग्रह। पांच नंबर, निम्न में से कौन सा तारा पृथ्वी के सबसे नजदीक का तारा है? ए ध्रुव तारा, बी धूमकेतु, सी सूर्य या डी क्षुद्रग्रह। कौन सा पृथ्वी के नजदीक है? तो आंसर आएगा सी सूर्य। छह नंबर, सभी ग्रहों में आकार के अनुसार पृथ्वी का स्थान क्या है या कौन सा है? तो ए पांचवा, बी तीसरा, सी चौथा या डी सातवां। तो हम जब पढ़ाई करने बैठे तो हमें ज्ञात करना है कि किसका स्थान कौन सा है, तो वो आप ज्ञात कर लीजिएगा। यही जो आंसर आएगा पृथ्वी का स्थान, तो पृथ्वी का स्थान जो है वो है पांचवा, यानी कि ए। सात नंबर, यदि पृथ्वी की त्रिज्या आधी हो जाए तो पृथ्वी पर दिन रात की अवधि क्या होगी? ए छः घंटे, बी बारह घंटे, सी सोलह घंटे या डी छत्तीस घंटे। तो इसका सही आंसर आएगा ए छः घंटे। क्यों छः घंटे? तो पृथ्वी की त्रिज्या जो है वो आधी कर दी, आधी कर दी यानी तो जो बारह बारह के दो भाग पड़ते हैं रात दिन का, उसकी बजाय बारह के आधे हो जाएंगे छः, यानी कि छः घंटे होंगे। आठ नंबर, अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञानी संघ सम्मेलन द्वारा किस ग्रह की मान्यता ग्रहों की श्रेणी से खत्म की कर दी गई है? कौन सा ग्रह ऐसा है जिसे मान्यता नहीं मिली या तो सौर मंडल में से निकाल दिया गया है? ए अरुण, बी प्लूटो यानी कि यम, सी मंगल और डी वरुण। तो हम जानते हैं कि प्लूटो जो है उसे सौर मंडल में से निकाल दिया गया है। कभी-कभी प्लूटो की जगह यम भी बोला जाएगा, तो सही आंसर आएगा प्लूटो, यानी कि उसका दूसरा नाम है यम।
नौ नंबर, चंद्रमा का शांत एवं काला पश्च भाग कहलाता है, क्या कहलाता है? ए प्रशांत का सागर, प्रशांतता का सागर, बी तूफान सागर, सी दोनों ए और बी, और डी इनमें से कोई नहीं। तो चंद्रमा का शांत एवं काला पश्च भाग जो है वो कहलाता है प्रशांतता का सागर और तूफान सागर, यानी कि आंसर आएगा ए और बी दोनों। दस नंबर, चंद्रमा का कितना प्रतिशत भाग पृथ्वी की सतह से दिखाई पड़ता है? यहाँ से हम पृथ्वी में अपने घर पे बैठे बैठे देखें तो चंद्रमा है उसका कितना भाग हम देख सकते हैं? क्या पूरे के पूरा चंद्र देख सकते हैं? चलिए, ए सतानवे टका percentage, B thirty four percentage, C twenty percentage और डी फोर्टी वन परसेंटेज। तो हम जो है वो यहाँ आंसर आएगा फोर्टी वन परसेंट, यानी कि हम घर पे बैठे बैठे चंद्रमा को देखते हैं तो वो पूरे का पूरा चंद्रमा हम नहीं देख सकते, फोर्टी वन परसेंट ही देख सकते हैं। ग्यारह नंबर, किस वर्ष मानव ने पहली बार चंद्रमा चंद्रमा पर कदम रखा था? ए वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ, बी वर्ष उन्नीस सौ बासठ, सी वर्ष उन्नीस सौ उनसत्तर या डी वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर। कब चंद्रमा पर सर्वप्रथम पैर रखा था? तो आंसर आएगा सी वर्ष उन्नीस सौ उनसत्तर। बारह नंबर, चंद्रमा के जिस क्षेत्र में जल की उपस्थिति की गई हो कोई प्रामाणिकता नहीं होती, उसे क्या कहलाते हैं? फिर से, चंद्रमा के जिस क्षेत्र में जल की उपस्थिति की कोई प्रामाणिकता नहीं होती उसे हम क्या कहते हैं या तो क्या कहलाता है? ए तूफान के सागर, बी तूफान का क्षेत्र, सी धूल का तूफान या डी इनमें से कोई नहीं। तो आंसर आएगा तूफान के सागर। तेरह नंबर, सबसे अधिक उपग्रह वाला ग्रह, सबसे ज्यादा उपग्रह हो ऐसा ग्रह कौन सा है? ए शनि, बी बृहस्पति, सी मंगल, डी वरुण। तो ज़्यादा से ज़्यादा उपग्रह वाला जो ग्रह है बहुत सुंदर दिखता है, काला या नीला है, तो उसे हम बोलते हैं शनि महाराज, यानी कि शनि।
चौदह नंबर, सूर्य की परिक्रमा 88 दिन में पूरा करने वाला ग्रह कौन सा है? 88 दिन में कौन सा ग्रह जो है वो सूर्य की परिक्रमा पूर्ण कर देता है? ए बुध, बी शुक्र, सी मंगल या डी शनि। तो आंसर आएगा बुध। बुध जो है सूर्य के सबसे नज़दीक का तारा है, तो ये जो है 88 दिन में एक परिक्रमा पूर्ण कर देता है। पंद्रह नंबर, अंतरिक्ष से आकाश का रंग दिखाई देता है, कैसा दिखाई देगा? अंतरिक्ष से आकाश का रंग देखना है, पृथ्वी से नहीं देखना, ध्यान रखना, ठीक है। ए नीला, बी लाल, सी सफेद या डी काला। अगर आप विमान में गए हो या फिर कभी बड़े होके जाए तो देखना कि अंतरिक्ष में, यानी कि जो पूरी अंतरिक्ष तक तो हम नहीं जा सकते, लेकिन अगर हम प्लेन में हैं और आप आकाश की ओर देखेंगे तो वो काला दिखाई देगा। तो आंसर आएगा काला। सोलह नंबर, शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन है? A Atlas, B Titan, C Tethys या इनमें से कोई नहीं। तो शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह है उसका नाम है टाइटन। क्या नाम है? टाइटन। सत्रह नंबर, हमारा ब्रह्मांड फैल रहा है, यह कथन किसने प्रतिपादित किया था? A Newton, B Galileo, C Edwin Hubble या डी कोपरनिकस। किसने उत्पादित किया था कि हमारा ब्रह्मांड फैल रहा है? तो आंसर आएगा एडविन हबल्स। क्या आएगा? एडविन हबल्स। आपको लगेगा कि मैडम आप दो बार क्यों बोलते हैं, ठीक है, तो अगर हम एक ही आंसर जो है दो बार ज्ञात करेंगे तो सीधा हमारे अजागृत मन तक पहुंच जाता है, और तीसरी बार जब हम पढ़ाई करें तो वो अपने आप वो ग्रहण कर लेता है। तो इसलिए आप भी जब पढ़ाई करने बैठे तो ये एक छोटी सी टिप्स है कि आपको जो पढ़ाई करने का प्रश्न हो, आंसर हो, आपको लगे कि ये मैं भूल जाने वाला हूँ, तो वो दो बार, एक बार जोर से बोलिएगा, एक बार मन में बोलिएगा, तो आपको ज्ञात हो जाएगा, अच्छी तरह और जल्दी से ज्ञात हो जाएगा। उसके बाद आएगा अठारह नंबर, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है?
ए, चंद्रमा पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है। बी, चंद्रमा की काल अवधि 27.3 दिन है। सी, चंद्रमा का अवधि काल अपने अक्ष पर लगभग उसके धूर्णन काल के बराबर होता है। और डी, उपरोक्त सभी। तो आंसर आएगा चंद्रमा तो प्राकृतिक ग्रह है, सही है। चंद्रमा की अवधि 27 दिन समथिंग है, सही है। चंद्रमा की अवधि अपने कक्ष पर लगभग धूर्णन काल के बराबर है, सही है। यानी कि आंसर आएगा उपरोक्त सभी। ये सभी जो है उसके सत्य आंसर है। तो फ्रेंड्स, यहाँ जो है हमारा चैप्टर संपूर्ण हो जाता है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आया हो, हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। Thank you.